नमो नमो दर्शकों, कैसे हैं आप सब? बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल ritiriwazvijeta में। दर्शकों, मैंने आपके साथ में एक video साझा किया था 16 zones को लेकर के कि जो हमारे 16 जोन होते हैं, चाहे हम कोई भी अपने घर में बैठे हैं, अपने ऑफिस में बैठे हैं, कोई भी जगह है, तो वहाँ पे हमारे 16 zones हमारे काम करते हैं। मैंने आपको पीछे पंच तत्वों और 32 जो हमारी एंट्रेंसेस हैं उनके भी मैंने सारे वीडियोज़ आपको शेयर किए हुए हैं, आप उनके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं। तो जो इसका जोन 16 zones है वो आपको रिकॉल करवा देती हूँ। अगर हम स्टार्ट करें north से, तो north हो गया, north north east, north east, east north east, east, east south east, south east, south south east, south, south south west, south west, west south west, west, west north west, north west and north north west. तो ये हमारे 16 zones बनते हैं, जिसमें से मैंने आपको north east, east north east, east and east south east के जो गुणधर्म हैं, उनके जो एट्रीब्यूट्स हैं, वो मैंने आपको क्लियर किए थे, और वहाँ पे कौन सी एक्टिविटीज़ होनी चाहिए, कौन सी एक्टिविटी नहीं होनी चाहिए। अब हम आगे चलते हैं ये पार्ट टू में कि south East आज हम पढ़ने वाले हैं, south east, south south east, south and south south west, इन चार zones को आज हम लेंगे पार्ट टू में कि यहाँ पे जो ये क्या, क्या एलिमेंट को दर्शाते हैं जो ये zones हैं, और यहाँ पे क्या इनका जो आइडल कलर है वो क्या होना चाहिए, इनके एट्रीब्यूट्स यानी इनके गुणधर्म क्या है, क्या मतलब विशेषता है इन zones की, और यहाँ पे कौन सी एक्टिविटीज़ हमारी होनी चाहिए और कौन सी एक्टिविटीज़ नहीं होनी चाहिए। बहुत ही मैं आपको जल्दी जल्दी बता देती हूँ ताकि video ज़्यादा लंबा ना हो। तो हम south East से शुरू करते हैं दोस्तों। south East जो है हमारा वो है फायर एलिमेंट यानी अग्नि तत्व है ये। और ये जो आइडल कलर होगा इस जोन में, मतलब इस जोन में अगर आप अपने घर में या ऑफिस में कहीं पे भी कलर करा रहे हैं वॉल्स को, तो वह डेकोर कर रहे हैं उनको, तो आप ध्यान रखिए कि आप रेडिश रेड कलर फैमिलीज के कलर्स को चूज़ कीजिए, ठीक है। और जो इसके एट्रीब्यूट्स है, जो इसके गुणधर्म है वो इस प्रकार है। ये जो जोन है south East, south East हमें देता है कैश फ्लो, लिक्विडिटी, सिक्योरिटी, यानी कि हाथ में जो आपके पैसा आता है, लिक्विडिटी यानी हाथ खर्च का जो पैसा होता है आपका वो होता है, कैश फ्लो जनरेट होता है south East में। यहाँ से ये आपको ये वाला जोन आपको स्पीड भी देता है, आप कोई काम करने की अगर आप नया कोई स्टार्टअप करने चाह रहे हो तो south East की ही जो जोन है वो आपको वो हिम्मत देता है कि आप वो काम शुरू करें। तो वो इनिशिएशन जो स्टार्टिंग पॉइंट होता है ना आपका, जब आप पैसा कमाने की आपके अंदर जील उत्पन्न होती है, वो होती है south East से। तो south East के ये सब गुणधर्म है। अब अगर मैं बात करूं कि यहाँ पे कौन सी एक्टिविटीज़ इस south East में होनी चाहिए, वो kitchen, kitchen is the ideal place for south east, क्योंकि वो अग्नि कोण है और किचन हम बेसिकली मानते हैं जहाँ गैस बर्नर है, जहाँ के खाना पकता है, तो वो नकदी का काम करता है, यहाँ से धन जनरेट होता है एक तरह से, वो भी आग है और जो धन है वो भी आग है। तो इसके लिए यहाँ पे किचन है वो बेस्ट ऑप्शन है। अगर आप टॉयलेट की बात करें तो आप south East में टॉयलेट भूल कर भी ना बनाएं अपना, बिकॉज आपका जितना भी पैसा होगा, कैश फ्लो होगा, वो सब डूब हो जाएगा, वो सारा ठप हो जाएगा। बेडरूम की अगर मैं बात करूं तो बेडरूम आप यहाँ पे जो भी बंदा यहाँ के बेडरूम में सोएगा वो अग्रेसिव होगा, उसका जो नेचर होगा ना वो बड़ा गुस्से वाला होगा। और अगर माँ कपल यहाँ पे कोई सो रहा है तो उनमें किसी भी मतलब कोई छोटी सी भी बात होगी ना तो उस पर भी उनमें झगड़े हो सकते हैं, तो हो सके तो वो अवॉइड करें वहाँ पे सोना। मैं डाइनिंग हॉल की बात करूँ तो डाइनिंग हॉल पे भी क्या होगा, जैसे भी खाना खाने बैठेंगे ना तो आपस में ना लोग झगड़ पड़ेंगे, मतलब खाना खा रहे हैं नॉर्मल, कोई भी छोटी मोटी ऐसी बात होगी उस पर झगड़ा कर बैठेंगे, तो वो भी अगर हो सके तो आप उनको आप अवॉइड करें। मीटिंग रूम्स, यहाँ पे मान लीजिए ऑफिस के मीटिंग रूम्स हैं तो डिस्कशन होगा, लेकिन डिस्कशन ना अग्रेशन का रूप ले लेगा south East में अगर कोई भी ऐसे होता है तो। तो ये सब है। फैमिली लाउंज बनाएंगे, फैमिली लाउंज में भी मीटिंग्स हम लोग आपस में जब घर परिवार वाले बैठे होंगे तो कोई ना कोई बात पे उनका झगड़ा होने के आ, मतलब आसार रहते हैं। तो इस तरीके से आप वहाँ पे स्टोर यहाँ पे बिल्कुल ना बनाएं। अगर आप स्टोर बनाओगे तो आपका कैश फ्लो ब्लॉक हो जाएगा। बेसिकली जो बिजनेसमैन होते हैं वो south East में बिल्कुल भी स्टोर ना बनाएं। south East में स्टोर बनाने से जो उनका जो पैसे की जो प्रवृत्ति होती है उनकी वो बहुत कम हो जाती है, कैश फ्लो जो आना होता है वो बहुत धीमा हो जाता है। तो south East में स्टोर को भी हम अवॉइड करेंगे। अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट जोन पे, south south east. South south east जो है ये भी हमारा कौन सा है, ये हमारा फायर एलिमेंट है, ये भी हमारा फायर एलिमेंट है और जिसका आइडल कलर है दैट इज़ रेड. मतलब ये भी आप रेड फैमिली के कलर्स ही चूज़ करो south south East में भी कलर कराने के लिए। और जो उसके एट्रीब्यूट्स हैं वो मैं आप जो उसके गुणधर्म है, जो उसकी विशेषता है इस जोन की, वो इस प्रकार है कि ये आपको जो जोन है वो पावर और स्टेबिलिटी देता है, मतलब आपको मतलब कि आत्मविश्वास देता है आपको जो ये वाला जोन है, और कॉन्फिडेंस देता है आपको, कुछ भी करने की करेज देता है, हिम्मत देता है कि हाँ आप कोई भी काम कर सकते हो आपको। तो south south East में अगर आप कोई भी आ, है, जैसे अगर क्या होता है कि कई बार अगर south south East अगर डिस्टर्ब होगा ना तो उस बंदे में कॉन्फिडेंस ही नहीं होगा, वो बहुत लैक ऑफ कॉन्फिडेंस होगा, वो अपनी कोई भी बात को कॉन्फिडेंटली समझा नहीं पाएगा, बता नहीं पाएगा किसी को, अगर किसी के भी घर में south south East अगर डिस्टर्ब होगा तो। तो इस तरीके से ये वाला जोन वर्क करता है। और अगर मैं बात करती हूँ, किचन से स्टार्ट करती हूँ, किचन की मैं बात करूँ तो kitchen is a good जोन आइडल स्पेस है यहाँ पे south south East. यहाँ पे अगर आपका किचन होता है तो बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं आपको, आपका कैश फ्लो बना रहता है बहुत अच्छे तरीके से। बेडरूम है वो आपका मतलब ठीक है, ओके है बेडरूम, बिकॉज जो भी बंदा जिसको लैक ऑफ कॉन्फिडेंस हो या फिर जिसको बहुत करेज का मतलब जो मतलब बिल्कुल ना कहते हैं ना कि स्टेज फोबिया है या किसी चीज़ का फोबिया है या किसी चीज़ से वो डरता है, जिसके मन में डर भय है, वो अपने बात को अब पूरे कॉन्फिडेंस के साथ नहीं बोल पाता, वो अगर वो इस रूम में सोता है south south East में तो उसको बशर्ते फ़ायदा होता है। टॉयलेट में बात करूँ, अगर आप टॉयलेट, क्योंकि जैसे कि वो डिस्पोज ऑफ की प्रवृत्ति का है, तो अगर आप south south East में, हम south south East की बात कर रहे हैं, south south East में अगर आप टॉयलेट बनाते हो तो आपका जो कॉन्फिडेंस है, जो आपके अंदर में जो पूरा आपका जो करेज है, जो आत्मविश्वास है, वो ख़त्म हो जाता है। फिर आपको ऐसा लगता है कि आपके अपने ऊपर भरोसा ही नहीं रहता, तो वो नहीं, वो आपको मतलब टॉयलेट यहाँ पे एंटी एक्टिविटी है वो नहीं होनी चाहिए। डाइनिंग हॉल की बात करूँ तो डाइनिंग हॉल बनाना बहुत अच्छा है। जो लोग यहाँ पे बैठ के डाइनिंग पे खाना खाते हैं उनका डाइजेशन बहुत अच्छा रहता है, तो डाइनिंग यहाँ पे हॉल आप बना सकते हो। फैमिली लाउंज भी आप बना सकते हो, बिकॉज वहाँ पे आप जब भी जो आपके डिस्कशन होंगे वो अच्छे होंगे। इवन अगर आपका मूड ख़राब भी होगा, मान लो किसी बंदे का फैमिली में मूड ख़राब है और south south East में आपका फैमिली लाउंज और वो वहाँ पे आके बैठता है, तो और घर वालों से बात करके उसका मूड ठीक होगा और वो अपने आप को कॉन्फिडेंट महसूस करेगा। मीटिंग रूम्स भी इसलिए काफ़ी अच्छे रहते हैं south south East में अगर आपके मीटिंग रूम्स हैं। अगर मैं पूजा रूम की बात करूं तो अगर आपका south south East में अगर आप हनुमान भक्त हैं, अगर आप हनुमान जी को बहुत मानते हैं, तो आप south south East में पूजा घर बना सकते हैं, बिकॉज south south East में हनुमान जी की पूजा करने से आत्मविश्वास में बढ़ोतरी और ज़्यादा होती है। तो इस तरीके से हम south south East से अब आप आगे south वाले, हमारा जो south जोन है हम उसमें चलते हैं। जो south जोन है वो भी हमारा फायर एलिमेंट है, तो ये भी इसमें भी जो हमारे जो आइडल कलर्स होंगे वो रेड की प्रवृत्ति के होते हैं। हम रेड फैमिली को ही के कलर्स ही यहाँ पे चूज़ करते हैं। हाँ, वो डिपेंड करता है कि आपको कम ज़्यादा कराना है, वो बार चार्ट के अकॉर्डिंगली। अगर आपका south कई बार बहुत ज़्यादा भी नहीं हो जाना चाहिए कि आप बिल्कुल क्लॉडी रेड करवा दो वहाँ पे, वो हम आगे आने वाले वीडियोस में सीखेंगे कि कैसे हमें कितना मतलब वहाँ पे करना, रेड करना है। अगर south ऑलरेडी अगर हमारा बढ़ा हुआ है तो, तो हमें उसको थोड़ा सा कम करने की ज़रूरत है, वो चीज़ें हम आगे सीखेंगे। वैसे जो आइडल कलर होता है वो रेड होता है यहाँ पे, ठीक है। और मैं अब इसकी एट्रीब्यूट्स की बात करूँ, इनके गुणधर्म्स की बात करूँ, तो क्या मतलब ये क्या विशेषता है south जोन की। ये जो है आपको फेम देता है, यश, नाम, प्रसिद्धि, जो जोन है वो ये south जोन ही देता है आपको। अगर आप चाहते हो कि आपको लोग जाने, आप फेमस हो जाओ, तो south दिशा ही ऐसी है जो आपको फेमस बनाती है। और ये कहते हैं ना कि कई बार आपने देखा होगा कि बहुत सारे हाई अथॉरिटीज़ में गवर्नमेंट की बहुत पोस्ट पे बैठे हुए हैं, तो उनका south अच्छा होता है, इसलिए वो वहाँ पे बैठे हैं। south उनका बैलेंस होता है। जिसका डिसबैलेंस होगा वो कभी भी उसको यश, वो यश हमेशा चाहेगा लेकिन उसको कभी मिलेगा नहीं। और बेसिकली जो आपके सेलिब्रिटीज़ होते हैं या फिर जो लोग जो मतलब बहुत ज़्यादा नामी, कहते हैं ना नामी गौमी लोग हैं, अच्छी असामी है, वो सब उनका south बहुत अच्छा तगड़ा होता है। तो उसके लिए south की दिशा आपकी बैलेंस होनी चाहिए। और अब हम बात कर लेते हैं कि यहाँ पे आ, कौन सी एक्टिविटीज़ होनी अच्छी है और कौन सी एक्टिविटीज़ होनी अच्छी नहीं है। जैसे अगर मैं किचन से ही स्टार्ट करती हूँ, तो अगर मैं किचन की बात करूँ तो kitchen is the ideal place for here. अगर आप किचन बनाते हो तो आपको यश और पहचान अच्छी मिलती है, वो लेकर आती है आपको लिए अच्छी प्रसिद्धि लेकर आता है अगर आप यहाँ पे किचन बनाते हो तो। बशर्ते आपने किचन में कोई एंटी कलर यूज़ ना किया हो, जो इस जोन का कलर जो मैंने आपको रेड फैमिली कलर बताया आपने वही कलर्स यूज़ किए हो वहाँ पे, ठीक है। और मैं बेडरूम की बात करती हूँ, बेडरूम के लिए ये आइडल प्लेस है। पूरे घर में जो एक आइडल जोन होता है वो south जोन है। मान लो किसी को नींद नहीं आती, नींद ना आने की समस्या है, किसी का मन अशांत रहता है, अगर वो south वाले रूम में आके सोता है तो उसको बहुत अच्छी नींद आएगी और वो बहुत रिलैक्स फील करेगा, बिकॉज ये रिलैक्सेशन का भी जोन है south जोन। तो इसलिए south जोन में अगर आप मेडिटेशन रूम बनाते हो तो आप बहुत अच्छे से मेडिटेट कर पाते हो वहाँ पे, तो इसके लिए वो मेडिटेशन के लिए भी बहुत अच्छा रूम है। और ड्राइंग रूम भी, क्योंकि यहाँ पे जो भी मीटिंग्स होंगी आपकी ड्राइंग रूम में, जो भी डिस्कशंस होंगे वो बहुत हेल्दी डिस्कशंस होंगे, तो उसमें वो भी बहुत अच्छा रहता है बनाना। तो इसी तरीके से आप डाइनिंग हॉल अगर बना रहे हो तो वहाँ पे क्विक डाइजेशन हो जाता है, वो भी बहुत अच्छा है। इवन जो बंदे south में बैठ के खाना खाते हैं वो अपने आप को संतुष्ट फील करते हैं कि हाँ जी हम बहुत संतुष्ट हैं हर चीज़ से। और जो अगर मैं बात करूँ पूजा रूम की, तो अगर तो आप अगर माँ काली के भक्त हैं तो आप पूजा रूम south में बनाएं, अदरवाइज़ और किसी देवी देवता की पूजा अगर आप south में करते हैं तो वो निरर्थक होती है। तो ये चीज़ का भी आपको ध्यान देना है। और अगर मैं टॉयलेट की बात करूँ तो टॉयलेट एक एंटी एक्टिविटी हो गई। अगर आपने south में भूल के भी टॉयलेट बना दिया तो सोच लेना कि आपका जो भी आपकी प्रसिद्धि होगी, जो भी आपका यश होगा, वो सब फेम आपका सब चला जाएगा। आप कितना भी कोशिश कर लेना लेकिन आपको फेम तो मिलेगा ही नहीं।
और इसमें मैं मैं आपको ये भी बता दूं कि मान लो जैसे कोई आपको एग्जांपल देती हूँ, कोई मान लो कोई बिजनेसमैन फैमिली है या फिर आपने कोई ब्रांड अपना कोई लॉन्च किया हुआ है, तो अगर आपके south में असंतुलन आ गया, गड़बड़ हो गई, टॉयलेट आ गया, तो आपकी गुडविल भी ख़राब हो सकती है। तो इसलिए ये बहुत ध्यान देने वाली बात है कि south में आपका टॉयलेट ना हो। तो इस तरीके से आ, मैंने आपको वो मोस्ट प्रोबेबली सारी बता दी है। बाकी अब फैमिली लाउंज भी, बिकॉज हेल्दी रिलेशन यहाँ पे डिस्कशंस होते हैं तो अच्छा होता है। इवन आप रिलैक्स फील करते हो यहाँ पे आके। मान लो आप कहीं से भी थकावट में आए हो और आपका south में अगर बना हुआ है तो बहुत रिलैक्स फील करोगे यहाँ पे बैठ के। तो इसलिए वो बहुत आ, अच्छा है south आपके उन बनाने के लिए और क्या कहते हैं बेडरूम्स वगैरह के लिए भी। तो अब हम नेक्स्ट जोन में चलते हैं, south south west. South south west में हमारा एलिमेंट चेंज हो जाता है। हम south east, south south east, south, ये जो तीन zones हैं हमारे, ये हमारे हैं फायर एलिमेंट। अब हम south साउथ west की बात कर रहे हैं, ये है हमारा अर्थ एलिमेंट यानी पृथ्वी तत्व है ये। और जो इसका आइडल कलर होता है वो तो येलो, और ये जो पृथ्वी कलर ये है येलो मीन्स येलो, यहाँ पे येलो ही होना चाहिए। अगर आपने कोई भी एंटी कलर यहाँ पे कर दिया तो उसके बहुत ज़्यादा दुष्प्रभाव होते हैं। और जो इसके एट्रीब्यूट्स के बारे में जान लेते हैं कि इनके एट्रीब्यूट, ये डिस्पोज ऑफ यानी कि विसर्जन और अपव्यय की का जोन है ये, खर्चों का जोन है, एक्सपेंडिचर एक्सपेंस यहाँ होते हैं, वेस्टेज बहुत होती है। लेकिन कुछ कुछ चुनिंदा लोगों के लिए south साउथ west अच्छा भी होता है, जो कि लोग आर्टिस्टिक होते हैं, कलाकार होते हैं, क्योंकि ये जो गंधर्व की जगह है, जोन है ये south साउथ west, तो उन लोगों के लिए ये लाभकारी भी होते हैं। लेकिन लेकिन आइडियली जो प्लेस है ये south साउथ west वो टॉयलेट के लिए है, डिस्पोज ऑफ। अगर आप यहाँ पे टॉयलेट बनाते हो तो बहुत अच्छा होता है। लेकिन मैं सलाह दूंगी जो लोग आर्टिस्ट हैं, कलाकार हैं, वो south साउथ west में अपना टॉयलेट बिल्कुल भी ना बनाएं। बेडरूम यहाँ पे जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये खर्चों का और अपव्यय का जोन है, तो यहाँ पे अगर आप south साउथ west में अगर आप रूम बनाते हो तो आपका ना हमेशा ना निरर्थक आपको लगेगा कि आपका ना कोई मतलब मन आपका ऐसा हो जाएगा कि आपको ना ऐसा लगेगा कि आपका जीना ही निरर्थक है और आपको ना लॉन्ग इलनेस का भी सामना करना पड़ सकता है। तो अवॉइड बेडरूम तो हर बंदे को अवॉइड करना चाहिए। इवन जो आर्टिस्ट वगैरह होते हैं वो यहाँ पे अपना रूम बना सकते हैं अपने रियाज वगैरह करने के लिए, तो वो उनके लिए अच्छा होता है। और ड्राइंग रूम की बात करूँ तो अगर यहाँ पे मान लो ड्राइंग रूम बना दिया आपने south साउथ west में, तो जो भी आप डिसीजन लोगे, मान लीजिए फैमिली ने बैठ के कोई भी डिसीजन लिया किसी प्रॉपर्टी के लिए या फिर किसी भी चीज़ के लिए, तो आपको उसमें घाटा ही लगेगा, वो डिसीजन आपका गलत ही होगा, वो सही कभी होएगा ही नहीं। तो आपको ना क्या होता है, एक तरह से ना लॉस होगा, मनी लॉस रहेगा आपको उस पर करके। पूजा घर यहाँ पे बिल्कुल अवॉइड करना चाहिए। अगर मान लीजिए गलती से भी आपने पूजा घर south साउथ west में बना दिया तो सारे लोग ना घर में ऐसे हो जाएंगे, उनको मतलब भगवान पे से ना उनका विश्वास ही नहीं रहेगा, उनको लगेगा कि तांत्रिक विद्या में चले जाओ ऐसे करके। तो इसलिए south साउथ west में पूजा घर बिल्कुल भी ना बनाए।
किचन यहाँ पे इश्यूज क्रिएट कर देता है फादर और बेटे के बीच में, उनके रिलेशन बहुत अच्छे नहीं होते, बहुत बेकार हो जाते हैं, तो किचन भी आपको अवॉइड करना चाहिए यहाँ पे। डाइनिंग हॉल की मैं बात करूँ तो अगर आप यहाँ पे बैठ के खाना खाओगे south साउथ west में, तो आपको ना शरीर को जो पोषण तत्व, जो प्रोटीन आपको, जो आपको लगना चाहिए वो खाना वो लगेगा ही नहीं और आपको ना इवन बीमारियाँ हो जाएंगी, तो आपको वो अवॉइड करना चाहिए यहाँ पे। फैमिली लाउंज भी ऑब्वियसली नहीं बनाना चाहिए बिकॉज नेगेटिव जोन है, तो यहाँ पे जो डिस्कशंस होंगे वो मतलब सब यूजलेस टॉक्स ही होंगी, तो आपको वो भी अवॉइड करना चाहिए यहाँ पे। तो दोस्तों इस तरीके से आप इन zones को समझो और आप अपने घर में एनालाइज करना कि आप ये जो मैं बातें बता रही हूँ आपको, तो वो आपके घर में क्या सिम्टम्स आपके मैच करते हैं। जब हम पार्ट थ्री में नेक्स्ट video में मिलेंगे आप, तब हम south नेक्स्ट चार zones को लेंगे और फिर चार zones को लेंगे, उसके बाद में फिर हम आगे बढ़ते हुए जाएंगे और फिर पर्टिकुलर चीज़ों को ले ले लेके ही आप आगे की वीडियोस बनाएंगे। अगर आपको ये video अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके अगर आपको कोई भी प्रश्न है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। नमो नमः दोस्तों।